Hello friends, welcome back to my channel NITU'S COOKING HUB. आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ नवरात्रि स्पेशल व्रत में खाए जाने वाले समा राइस और कच्चे आलू से बनने वाले वड़े की रेसिपी। ये वड़े ऊपर से एकदम क्रिस्पी है, अंदर से एकदम सॉफ्ट और टेस्टी है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए इसे बनाते हैं। समा राइस के वड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप समा राइस लिया है। ये ऐसे छोटे-छोटे से दाने होते हैं इसके, और इसे मैंने अच्छे से एक से दो बार कपड़े से पोंछ लिया था और अभी मैं इसे डाल रही हूँ मिक्सर जार में और इसे हमें बारीक पीस लेना है। तो जब आप इसे पीसेंगे तो ये बहुत एकदम मैदे के जैसा बारीक नहीं हो पाएगा, बारीक वाली सूजी जितना ये पीस के बन जाता है। तो यहाँ पे मैंने साथ में ही ऐड कर दिया है दो चम्मच साबूदाना। इससे हमारा नाश्ता अंदर से एकदम सॉफ्ट बनेगा, साथ में ऊपर से कुरकुरा भी बनेगा। तो यहाँ पे देखिए ये दोनों चीज़ों को मैंने अच्छे से पीस लिया है और इस तरह के ये कुछ दिखेंगे आपको पीसने के बाद। अगर ये हल्का मोटा भी रहता है तो भी आपका नाश्ता अच्छा ही बनेगा। और इसे मैंने एक बाउल में शिफ्ट कर लिया है। और अभी मैंने इस टाइम पे लिया है दो छोटे साइज के कच्चे आलू, जिसके छिलके को निकाल के मैंने इसे धो लिया है और इसे हम इस तरह के बारीक वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड आपको ग्रेट करने के बाद इसे दो से तीन बार अच्छे से धो लेना है ताकि सारा स्टार्च इसका निकल जाए। तो यहाँ पे देखिए आलू को मैंने ग्रेट कर लिया है और इसे धो लिया है अच्छे से। धोने के बाद इसे निचोड़ के इसका सारा पानी निकाल लें। और अभी मैंने गैस स्टोव पे डाल दिया है एक कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने दो चम्मच रिफाइंड ऑयल ऐड किया है। आप जो भी तेल इस्तेमाल करते हैं वो कर सकते हैं या फिर घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में दो हरी मिर्च बारीक टुकड़ों में कटी हुई ऐड की है। साथ में एक इंच अदरक के टुकड़े को ग्रेट करके डाला है। दोनों चीज़ों को हम भून लेंगे। इस नाश्ते में जो भी चीज़ें मैं डाल रही हूँ, अगर आप व्रत में नहीं खाते हैं तो उसे आप स्किप कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देखिए दोनों चीज़ों को मैंने भून लिया है। तो इस टाइम पे दस से पंद्रह करी पत्ते को मैंने बारीक टुकड़ों में कट करके डाला है। इसे भी हम साथ में थोड़ा सा भून लेंगे। ये सारी चीज़ें भून चुकी है। तो इस टाइम पे मैं ऐड की हूँ दो कप पानी। एक कप समा राइस के लिए हमें दो कप पानी लेना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, पानी डालने के बाद जो हमने आलू ग्रेट करके रखा था वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इसमें एक अच्छे से उबाल आने देंगे। उबाल आने के बाद आप इसे एक से डेढ़ मिनट पकने दें। तो यहाँ पे देखिए साथ में मैं ऐड कर दे रही हूँ आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, साथ में स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दे, जो कि व्रत वाला नमक होता है, सेंधा नमक, वो मैंने ऐड कर दिया है। और बस इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इसमें उबाल आ चुके हैं। तो इस टाइम पे मैं एक मुट्ठी भर के हरा धनिया ऐड कर रही हूँ, जिसे बारीक टुकड़ों में कट करके डाला है और इसे मिक्स एक बार मैंने फिर से कर लिया है। और अभी जो हमने समा राइस पीस के रखा था वो हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें ऐड करेंगे। इसे डालने के साथ ही दूसरे हाथ से आप लगातार चलाते रहें। गैस की फ्लेम को एकदम लो कर दें और आप थोड़ी देर में ही देखेंगे कि ये डो फॉर्म में आ जाएंगे। बस आपको रुकना बिल्कुल भी नहीं है।
इसे पकाते हुए लगभग तीन से चार मिनट हो चुके हैं और ये डो फॉर्म में आ चुके हैं। तो अभी हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में। इसे निकालने के बाद आपको इसे थोड़ा सा ठंडा होने देना है, पूरी तरह से ठंडा नहीं करना है। उसके बाद हम इसे मसल के एक बार अच्छे से गूँथ लेंगे, जैसे हम आटा गूँथते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसे रखे हुए मुझे लगभग दस मिनट हो चुके थे और ये इतना ठंडा हो चुका है कि हाथों से इसे इस तरह से गूँथा जा सकता है। तो मैं इसे इस तरह से गूँथ रही हूँ। आपको गूँथते समय पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आपको लग रहा है कि हाथों में हल्का चिपक रहा है तो आप हल्का सा तेल लगा लें हाथों में। तो यहाँ पे ये हमारा डो रेडी हो चुका है। तो इस टाइम पे मैंने हाथों में लगा लिया है तेल। और रोटी बनाने के लिए जितनी बड़ी हम लोई बनाते हैं उतना ही मिश्रण हाथों में ले लिया है। हाथों पे घुमाते हुए इस तरह से सबसे पहले हम इसका एक बॉल रेडी कर लेंगे। इसे हमें एकदम चिकना बनाना है। उसके बाद इसे दबा के टिक्की का शेप दे दे, किनारों को भी चिकना कर ले और उंगली की मदद से इस तरह से बीच में एक होल बना ले। आप चाहें तो पेंसिल की मदद से भी होल बना सकते हैं। और ये हमारा वड़ा रेडी हो चुका है। और इसी तरह से मैंने सारे वड़े को रेडी कर लिया है। आप इस टाइम पे इसे या टाइट कंटेनर में डाल के डीप फ्रीजर में चार से पाँच दिनों के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। जब आपको ज़रूरत हो तब आप इसे फ्राई कर लें। लेकिन मैं इस वड़े को अभी ही फ्राई करने वाली हूँ, तो उसके लिए मैंने तेल डाल दिया था गर्म होने के लिए। तेल को आपको अच्छे से गर्म करना है, कम गर्म तेल में आपको बिल्कुल भी इस नाश्ते को नहीं तलना है। और यहाँ पे तेल गर्म हो चुके थे अच्छे से, तो मैंने एक एक करके जितना बड़ा आ सकता था एक साथ डाल दिया है। वड़े को डालने के बाद जब नीचे से ये हल्का सा सेट हो जाए तो आप इस तरह से पलट दें। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बड़ा कितने अच्छे से फूल चुका है, जबकि हमने इसमें दही का इस्तेमाल भी नहीं किया है। साबूदाना डालने से ही ये नाश्ता एकदम अंदर से सॉफ्ट बनता है। और आप इसे थोड़ी थोड़ी देर पे उलटते पलटते हुए अच्छे से फ्राई कर ले। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वड़े का कलर एकदम अच्छा सा आ चुका है, मतलब हमारा वड़ा अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो मैंने निकाल लिया है इसे एक प्लेट में। और आप इसके आवाज़ को सुने फ्रेंड कि ये ऊपर से कितना ज़्यादा क्रिस्पी बना है, अंदर से एकदम सॉफ्ट है। तो आप इस नवरात्रि या फिर किसी भी व्रत में या फिर आप नॉर्मल डे पे भी इस नाश्ते को बना के एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर भी कर दें। साथ में चैनल को बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब कर ले ताकि मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.